Hello everyone, welcome to Avyan IAS Academy. मेरा नाम है anjali kaushik और आज जो है आपका एक जो नया हमने कोर्स आपको बताया था कि हम ugc net की psychology का स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो आज उसका फर्स्ट लेक्चर आपका है, ठीक है। इसके अंदर आपका हम फर्स्ट यूनिट से ही चलेंगे, पूरा सिस्टमेटिकली चलेंगे, एक एक टॉपिक को हम कवर करेंगे। और अभी तो आपको यह हमारे चैनल पे जो है फ्री मिल रहा है, ठीक है। सो आप प्लीज़ इसके साथ बने रहें। तो चलो हम सिलेबस देख लेते हैं हमारा फर्स्ट यूनिट का। तो speaking about the first unit, जहाँ से psychology स्टार्ट हुई है, this is basically on based on the emergence of psychology, right. कहाँ से चल रहा है ये emergence of psychology. अब जो इसमें तीन इन्होंने डिवीजन दिए हैं, the first one is psychological thought in some major eastern system, जिसमें आपका हम इंडियन psychology कैसे बनी, ईस्टर्न सिस्टम आपकी Gita, bhagavad Gita, Buddhism, integral yoga, Taoism, वो सब हम इसके अंडर पढ़ेंगे। sufism हम इसके अंडर पढ़ेंगे। Then western, अगर हम वेस्टर्न की बात करते हैं तो कैसे कैसे psychology डेवलप हुई out of western society, Greek culture में जो भी आपके आए थे, जो फिलोसोफर थे, किस तरीके से आगे आगे प्रॉपर एक psychology टर्म बनी, उसको हम रीड करेंगे। क्या क्या आपके स्कूल्स आए psychology के, वो सब हम पढ़ेंगे। Then the third one is methodology के रिगार्डिंग। अब इसमें क्या होगा, इसमें हम एपिस्टेमोलॉजी पढ़ेंगे, ऑन्टोलॉजी पढ़ेंगे, एक्सोलॉजी पढ़ेंगे कि कैसे कैसे आपका पूरा मिलके पैराडाइम बन गया है एक psychology का, वो सारे हम इसके अंडर पढ़ेंगे, पॉजिटिव्स, पोस्ट पॉजिटिव्स, तो वो हम इसके थर्ड सेक्शन में पढ़ेंगे। तो आगे हम देखते हैं हमारा आज का topic, which is psychological thought in some major eastern system, Bhagavad Gita, Buddhism, Sufism and integral yoga. अभी इंटीग्रल योगा इस वाली स्लाइड में नहीं है, वो आपकी नेक्स्ट वीडियो में हम लेके आएंगे, क्योंकि अगर इस स्लाइड में मैं इंटीग्रल योगा को इंक्लूड करती हूँ तो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो नेक्स्ट टाइम से हम इसका और एक दो जो थॉट्स और बचे हुए हैं वो हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट वाली स्लाइड में। So the speaking about the eastern psychology, so first of all जब हम psychology को पढ़ने की बात करते हैं तो psychology के पढ़ने के दो तरीके होते हैं, ठीक है। One is epistemological and second one is philosophical. अब बात करी जाए एपिस्टेमोलॉजिकल, एपिस्टेमोलॉजी के अंदर आपकी बेसिकली इंपेरिकल चीज़ें आती हैं जिनको हम प्रूव करते हैं एक्सपेरिमेंट के बेसिस पे, या जिनको हम साइंटिफिकली प्रूव कर देते हैं, वो आपकी आती है एपिस्टेमोलॉजी के अंदर, जिसमें आपके जो एक पर्टिकुलर तरीके से मेथडोलॉजी को यूज़ करके आप एपिस्टेमोलॉजिकली चीज़ों को प्रूव कर देते हो विद अ, मतलब with a provided proof. Then philosophical, philosophical के अंदर आपकी थ्योरीज आती हैं। थ्योरीज के अंडर कैसे कि जैसे सिगमंड फ्रूड की थ्योरी हो गई या कोई भी थ्योरीज हो गई जो बेसिकली कुछ हद तक आपकी फिलोसफी पे डिपेंडेड है, तो उसमें आपकी कौन सी आती है, फिलोसॉफिकल आती है। Then अगर बात करी जाए Eastern Psychology की as a subject, as a subject अगर हम बात करी जाए तो Eastern Psychology जो है वो मेजरली फोकस्ड है किस पर, डी अटैचमेंट पर। चाहे वो ताओइज्म हो, चाहे वो आपकी sufism हो, चाहे वो आपकी bhagavad gita हो, चाहे वो आपका buddhism हो, ये सब क्या है, डी अटैचमेंट के ऊपर फॉलोड है कि अटैचमेंट जो है वो सफरिंग देती है, ठीक है, खुद से डी अटैच होके you should go for the higher consciousness, ठीक है, higher level of consciousness. So basically ये सारी किसको प्रैक्टिस करती है, डी अटैचमेंट को प्रैक्टिस करती है। Then the second thing is dualism. यहाँ पे हर जो ईस्टर्न थॉट के अंदर जितनी भी साइकोलॉजिकल हैं, जितने भी साइकोलॉजिकल स्कूल्स हैं, जितने भी साइकोलॉजिकल आपकी फिलोसफीज हैं, वो सारी आपको क्या बोलती हैं, dualism. There is a soul, ठीक है, and then there is a body. So इसे हम क्या बोलते हैं, ड्यूअलिस्ट। तो ये जितनी भी ईस्टर्न साइकोलॉजीज हैं ये क्या है आपकी, ड्यूअलिस्ट हैं। Then inward looking, inward looking in the sense कि they will go for meditation and all, ठीक है, वो इंसान के अंदर झांकने की बात करती हैं कि आप खुद को अंदर से ठीक करो, then you will be good at the outer part as well. ये वेस्टर्न psychology जितनी भी है वो थोड़ी आपकी एबनॉर्मल बिहेवियर पर डिपेंडेंट है, ठीक है, वो ज़्यादातर किसके ऊपर आपकी research करी गई है, एबनॉर्मल बिहेवियर के ऊपर आपकी research की गई है। लेकिन जब हम इसकी बात करते हैं, Eastern Psychology की बात करते हैं, तो Eastern Psychology जो मेजरली आई है वो किसके लिए आई है, इनवर्ड लुकिंग, ठीक है, इनवर्ड लुकिंग के लिए अंदर आई है। अब इसमें क्या है कि आपका जैसे सपोज मेडिटेशन है, मेडिटेशन आपका Eastern Psychology से उठ के चला है। इसमें क्या है, एक पर्सन अपनी अंदर की इच्छाओं को शांत कर रहा है, ठीक है, अंदर से इंसान शांत हो रहा है और सिमिलरली उसको वो आगे परसू कर रहा है, तो ये क्या हो गई, इनवर्ड लुकिंग psychology हो गई, ठीक। Then the second one is it attempts to bring individual to higher emotional consciousness and enlightenment. जहाँ हम बात करते हैं इनलाइटमेंट की, तो वहाँ पे हमारी सबसे मेजर जो टर्म आती है वो Eastern Psychology आती ही आती है। जितने भी ह्यूमैनिस्टिक साइकोलॉजिस्ट हैं वो भी आपके इनलाइटमेंट की बात करते हैं। इन्होंने जो Eastern Psychology का जो, अ, एरिया है इसके अंडर हम एक ह्यूमन को केपेबल समझते हैं खुद की इनलाइटमेंट के, कि एक person can be, uh, a person is capable for being enlightened, ठीक है। सो इसके अंडर हम एक ह्यूमन को वो बेनिफिट देते हैं, ठीक है, एक पॉजिटिव, अ, लाइट में हम बेसिकली एक ह्यूमन बिहेवियर को देखते हैं। लेकिन अगर हम बात करें जैसे बिहेवियरिस्ट की, तो बिहेवियरिज्म psychology में क्या है कि we look look a human as a stimulus and response, ठीक है, एक हम रिडक्शनिस्ट लेवल पे चले जाते हैं कि हम उसे एनिमल इंस्टिंक्ट के हिसाब से ही देख रहे हैं, लेकिन नहीं, यहाँ पे इन्होंने क्या बोला है कि इमोशनल कॉन्शियसनेस के हिसाब से हम ह्यूमन को देख रहे हैं, ठीक है, प्लस इनलाइटमेंट के हिसाब से कि एक पर्सन में खुद का इतना है, खुद का इतना पोटेंशियल है that a person can get enlightened. Then everything is impermanent, arising, forming and dissolving. अब ये चीज़ मेजर लाइन क्यों है Eastern Psychology की, रीजन बीइंग कि as I told you that they perform detachment. अब जहाँ बात आती है डी अटैचमेंट की, वहीं बात आती है अराइजिंग, फॉर्मिंग एंड डिसॉल्विंग। अगर कोई चीज़ परमानेंट है तो उससे अटैच होने का फायदा है, so that you will not suffer, ठीक है, when you lose that thing. लेकिन अगर कोई चीज़ इम्परमानेंट है, अगर हम उसके साथ अटैच हो जाएँगे, ठीक है, अगर हम उसके साथ, अ, अटैच हो जाएँगे तो क्या होगा, एक सफरिंग होगी, ठीक है। Although everything is.
इम्परमानेंट, ठीक है, सब आर बन रहा है, ठीक है, अराइजिंग, फॉर्मिंग एंड डिसॉल्विंग। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो everything in the world is basically arising, forming and dissolving, खत्म हो रहा है। तो डी अटैचमेंट जब हम प्रैक्टिस करेंगे, जब हम किसी चीज़ से अटैच नहीं होंगे, ठीक है, when we know the truth of life that is कि जो एवरीथिंग इज इम्परमानेंट, ठीक है, जब सब चीज़ इम्परमानेंट है, हम किसी से अटैच नहीं हो रहे, हमें पता है कि ये चीज़ आज है कल नहीं हो सकती है, तो वहाँ पे हमारा एंड ऑफ सफरिंग हो जाता है, ठीक। When you know the truth, when you accept the truth, तो वहाँ पे आपकी सफरिंग का एंड हो जाता है। और जितनी भी ईस्टर्न थॉट है psychology के, वो सब आपको यही समझाना चाह रहे हैं मेजरली कि एवरीथिंग इज इम्परमानेंट, जो भी चीज़ें हैं वो सब चीज़ चाहे मटीरियलिस्टिक हो चाहे कुछ भी हो, एवरीथिंग इज इम्परमानेंट, आपके साथ कुछ नहीं रहता apart from you yourself. So you should be independent of everything else. आस पड़ोस में क्या हो रहा है, आपके सराउंडिंग्स में क्या चीज़ें चल रही है, उन चीज़ों से अफेक्ट होने की जगह आपको अपने इनर पोटेंशियल पे ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। That's why they are they are following a inward looking approach, ठीक है। अपनी सोल को अच्छे से रखें, अपने माइंड को शांत रखें, अपनी बॉडी को अपनी बॉडी के लिए केयर करें। तो वो चीज़ें इन्होंने बेसिकली बताई हैं Eastern Psychology के under. Then speaking about the Hinduism, अगर हिंदुइज्म की हम बात करें तो हिंदुइज्म में हमारा सबसे एक बड़ा ग्रंथ जो है वो है हमारा क्या, bhagavad gita. तो bhagavad gita हिंदुइज्म में एक मेजर बुक है फॉर द psychology. अब इसकी अगर हम बात करते हैं, ठीक है, इसमें इन्होंने क्या बोला है, bhagavad gita में एक टर्म है दैट इज कि सब जो है वो भगवान के छोटे छोटे पार्ट्स हैं, ठीक है, हर किसी के अंदर भगवान बसता है। ये आपकी bhagavad gita में लिखा हुआ है कि इवन अ पर्सन, चाहे मैं हूँ चाहे आप हो चाहे कोई भी हो, हम सबके अंडर भगवान का एक छोटा सा पार्ट है जो हम सबके अंदर रिलाई करता है। भगवान को हम मतलब जो भगवान है, भगवान जो है वो इनफाइनाइट है, ठीक है। ये बेसिकली bhagavad gita बोलती है कि जो भगवान है वो इनफाइनाइट है, हर जगह पे प्रेजेंट है, हर चीज में प्रेजेंट है। There is a part of him is present in every one of us. So the individual self is a part of God but not himself a God, but not himself a God. हम भगवान नहीं है, हम उसके छोटे से पार्ट हैं। We are a part of them, we are a part of it, but we are not that, ठीक है। सो ये बेसिकली कह रहे हैं। देन इन्होंने प्राइमरी जो आपका एक एस्पेक्ट दिया दैट इज आत्मन। आत्मन क्या है आपका? सुप्रीम सेल्फ। एक तो आपका देन जीवा एंड देन प्रकृति, ठीक है। सुप्रीम सेल्फ का जो हमारा छोटा सा पार्ट है, ठीक है, जो हमारे अंदर एक छोटा सा कण है भगवान का, उसको हम बोलेंगे आत्मन, ठीक है। Then there is a prakriti. Prakriti is basically the nature, ठीक है, जो हमारी बॉडी है वो क्या होगी आपकी प्रकृति होगी।
और जो जीव है वो किस चीज से बना हुआ है, दैट इज पुरुष प्लस प्रकृति, ठीक है। पुरुष आपके अंडर वही वाला पार्ट है जो भगवान का छोटा सा पार्ट है जिसको हम आत्मन भी बोल सकते हैं, ठीक है। सो ड्यूअलिस्ट नेचर इधर भी इन्होंने बताया है। इन्होंने क्या बनाया है कि एक जो जीव है वो किससे बना हुआ है, पुरुष और प्रकृति से। अब यहाँ पे पुरुष क्या है, soul which is spiritual, eternal and unchanging. जैसा कि हम बताते हैं कि आज जो इंसान है उसका रीबर्थ होता है, आत्मा कभी मरती नहीं है, ठीक है। A soul never dies. So पुरुष जो है वो सोल है which is spiritual, eternal and unchanging, ठीक है, ना कभी चेंज होती है, स्पिरिचुअल है और एटर्नल है। देन प्रकृति, प्रकृति is basically what, physical body. Physical body क्या है, फिजिकल बॉडी आपकी ना तो एटर्नल है, ठीक है, ना आपकी स्पिरिचुअल है, ना आपकी अनचेंजिंग है, वो चेंज भी होती है, ठीक है, डिस्ट्रॉयबल भी है, तो वो आपका फिजिकल बॉडी प्रकृति के अंदर आता है। Then as long as the jiva is involved in prakriti and its modification, the atman remains bound. अब जब तक एक जीव, ठीक है, जब तक एक जीव अपने नेचर में, प्रकृति में और उसकी मॉडिफिकेशन में बाउंडेड रहता है, ठीक है, तब तक the atman remains the remains bound with it, ठीक है। अब जैसे एक ह्यूमन है, अगर वो डेथ uh, उसकी हो गई है, ठीक है, तो अब क्या है, आत्मा जो है फ्री हो गई है, वो जो ह्यूमन की जो आपकी प्रकृति है, ठीक है, प्रकृति से वो अब रिलीज हो गई है। जब तक वो चीज़ आपकी प्रकृति के साथ अटैच है, जीवा में है आत्मन, तब तक वो क्या है, वो बाउंडेड है, ठीक है, क्या है, बाउंडेड है। तो this is what the bhagavad gita says. अभी आगे हम देख लेते हैं। अगर हम बात करें bhagavad gita की, तो अभी हमने ये बताया कि लिबरेशन इज बेसिकली व्हाट, कि जब हम बॉडी को छोड़ के आगे बढ़ जाती है हमारी आत्मा वाला जो पॉइंट होता है, ठीक है, जब आत्मा बॉडी को छोड़ के, नेचर को, प्रकृति को छोड़ के जब आत्मन पुरुष आगे आपका प्रोसीड कर जाता है, तो वो बेसिकली आपकी क्या होती है, लिबरेशन होती है। साथ ही साथ जो हिंदुइज्म है वो रीबर्थ को भी मानता है। मोस्टली जो ईस्टर्न साइकोलॉजीज हैं वो सारी ही रीबर्थ को कंसीडर करती हैं, ठीक है। अब ये क्या है कि जब रीबर्थ होता है तो इंसान जब अगली लाइफ में जाता है तो बहुत सी चीज़ों को साथ लेके जाता है, ठीक है। एक सोल जो है, एक सोल जब ट्रेवल करती है अपार्ट फ्रॉम द बॉडी, ठीक है, अगर हम बॉडी को पीछे छोड़ के, नेचर या प्रकृति को छोड़ के एक सोल जब ट्रेवल करती है, एक आत्मा जब ट्रेवल करती है, तो वो अपने कुछ चीज़ों को हमेशा साथ में लेके जाती है। अब वो क्या-क्या चीज़ें साथ में लेके जाती है उसको बताने के लिए they give us the koshas in Hindu Hinduism. कोश बेसिकली क्या है, कोश इज बेसिकली हमारी पांच लेयर है शरीर की, ठीक है। Each jiva is made up of five bodies और शेत, ठीक है। This have a significance in liberation of the person. और ये क्या करती हैं, ये एक पर्सन की लिबरेशन में उसका सिग्निफिकेंट रोल प्ले करती हैं। अब कोश की अगर हम बात करें तो एक शैत होती है। शैत का मतलब अगर आपके हम पांच शैत को देखें, सो दैट आर फर्स्ट वन इज अन्नमया, ठीक है, अन्नमया। एज द नेम इंडिकेट, अन्न का मतलब क्या होता है? The body which is made up of food, ठीक है, body which is made up of food या फिर build out of food. Then पंचभूत, जो हमारी पंचभूत बॉडी होती है, पंचभूत बॉडी जिससे हम अभी फिजिकल बॉडी की हम बात कर रहे हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? अन्नमया। देन मटीरियल एस्पेक्ट होगा ये प्रकृति का, ठीक है, फिजिकल ग्रॉस बॉडी को बोलेंगे। फॉर्मिंग, ठीक है, बीइंग, फाइव एलिमेंट, पांच एलिमेंट से मिलके बनी होती है, ठीक है। देन स्थल शरीरा, इसको हम क्या बोलते हैं? स्थल शरीरा, जो हम अभी सामने फिजिकली आपके सामने प्रेजेंट है, इसको बॉडी को हम क्या बोलते हैं? स्थल शरीरा। और ये आपकी सबसे आउटर लेयर है कोश की, ठीक है, बॉडी शेथ की सबसे आउटर लेयर है। Once this one will shed, जब इंसान की डेथ होती है तो इंसान का जो ये वाला लेयर है वो वो यहीं छोड़ के जाता है, ठीक है, ठीक है, ये वाली जो फर्स्ट लेयर होती है वो वाली लेयर आपकी यहीं रह जाती है, दैट इज अन्नमय। अन्नमय पूरी तरीके से अगर आप, आपका जो भी कल्चर है उस हिसाब से आपकी या तो बर्न आउट हो जाती है या फिर आपकी जो दफन कर देते हैं वो चीज़ हो जाती है, तो वो बेसिकली आपकी अन्नमय होता है। अब जो सोल ट्रेवल करती है वो इन चार लेयर्स के साथ करती है, ठीक है, इन चार लेयर्स के साथ ब-, करती है और इसको हम एनर्जी बॉडी, सटल बॉडी या फिर क्या बोलते हैं, सूक्ष्म शरीरा। स्थल शरीरा हमारा यहीं रह जाता है, सूक्ष्म शरीरा जो हमारा होता है उसके साथ हम बेसिकली आगे प्रोसीड करते हैं, एक जो आत्मा है वो आगे प्रोसीड करती है। देन इसमें अगर हम बात करें तो द फर्स्ट वन इज प्राणमय। प्राणमय आपकी कौन सी वाली होगी, ठीक है, जो लाइफ फोर्स थी आपकी फिजिकल बॉडी की वो आपकी क्या होगी, वायु। प्राणमय, जैसे हम सांस लेते हैं, सांस में क्या आता है, प्राण आता है, तो प्राणमय जो है आपके वो वायु से होगी, ठीक है, ठीक। अब ये चार बॉडी हमारी हमेशा साथ चलेंगी। देन देयर इज मनोमय। मनोमय आपका करेक्टर, मानस, वासना, संस्कार, कांस्टेंट फ्लक्स, मेमोरी, ठीक, वो सारा आपका इसके अंडर आएगा। किसके अंडर? मनोमय के अंडर। देन विज्ञान में, विज्ञान में, में आपका इंटेलिजेंस कंसीडर होगा। देन आनंद में, आनंद में इज बेसिकली प्योर ब्लिस, ठीक है, और उसके अंडर आपका जो रिलाई करेगा वो क्या होगा, आत्मा, which is basically what, pure awareness. तो ये हमारे पांच क्षेत्र हैं जो हमारे बॉडी के साथ चलते हैं, जिसमें से आप मतलब जो हमारी सोल के साथ चलते हैं, सोल के साथ ये चार शे-, चार वाली लेयर चलेंगी, ठीक है, सूक्ष्म शरीरा वाली। देन जो आपकी यहीं रह जाती है after the death, that is स्थल शरीरा, जिसके अंदर आपकी सबसे आउटर लेयर आती है, that is made up of food only, ठीक है, मेड अप ऑफ पंचभूत, फाइव एलिमेंट्स जो हमारे होते हैं उनसे बनी हुई होती है, तो वो बॉडी यहीं रह जाती है, उसको हम क्या बोलते हैं, स्थल शरीरा। देन जो बाकी की फोर लेयर है उनको हम एनर्जी बॉडी या फिर सूक्ष्म शरीरा भी बोलते हैं, और उसके एंड में जो कोर में जो हमारी रिलाई करती है दैट इज आत्मा, उसको हम बोलते हैं प्योर अवेयरनेस, वो आपकी क्या होती है, आत्मा, ठीक है। इन चार बॉडीज जो अंदर वाली है सूक्ष्म शरीरा, ये आपके साथ आत्मा के साथ ट्रेवल करती हैं, and the fourth one remains here only, ठीक है, जो आपकी यहीं खत्म हो जाती है। देन आगे देख लेते हैं। अब गुना इन हिंदुइज्म, अगर हम हिंदुइज्म की बात करें तो इनमें गुण दिए गए हैं। गुण इज राजस, तमस एंड सात्विक, तीन तरीके के हमारे गुण दिए गए हैं। एक पर्सन की जो पर्सनैलिटी होती है वो इन्हीं के बीच में डिफाइन होती है, ठीक है, इन्हीं के थ्रू डिफाइन होती है। किसी में हो सकता है राजस ज़्यादा हो, किसी में सत्व ज़्यादा हो, किसी में तमस ज़्यादा हो, या हो सकता है किसी में तीनों का इंटरेक्शन चल रहा हो या दो गुणों का इंटरेक्शन चल रहा हो। तो that's how the personality get defined as per the Bhagavad Gita. So speaking about the tamas gun, tamas gun is basically the negative one, जिसमें आपकी लेजीनेस, ठीक है, डिप्रेशन, प्रोन टू डिप्रेशन ऐसे लोग रहेंगे, ठीक है, वो सब आपका किस में आता है, तमस में बेसिकली आता है। फियर अवॉइडेंस, ये चीज़ क्या है, इनकी कैरेक्टरिस्टिक है। Allows for rest and sleep, ज़्यादा सोएंगे। Hinder self inquiry and meditation, इनसे मेडिटेशन और सेल्फ इंक्वायरी नहीं हो पाएगी, ठीक है। अवेयरनेस इनकी अच्छी नहीं होती, डल माइंड बेसिकली हम इन्हें बोलेंगे। Then speaking about the सत्व गुण, जो सात्विक आपके गुण होते हैं वो क्या होंगे, क्लियर काम माइंड होंगे। कौन से होंगे, क्लियर और काम होंगे, ठीक है। Awareness, revealing power, easy going, balanced, peaceful, harmonious, contented, ठीक है। जैसे आपके सात साधुओं की बात करते हैं हम, सात्विक is basically something related to, जैसे साधु होते हैं, साधु चीज़ों को त्याग देते हैं फिर भी काम होते हैं, मेडिटेट करते हैं, they'll be in themself only, so वो आपके बेसिकली सात्व में आएंगे। देन ट्रुथ ट्रुथ बींगनेस, ठीक है, allows the discernment, facilitate self inquiry and meditation, वो अपने आप में ही ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं, सेल्फ इंक्वायरी और मेडिटेशन की तरफ उनका ज़्यादा झुकाव होता है। देन राजस, राजस की अगर हम बात करें, एनर्जेटिक माइंड, ये rajas as the name indicate, जो लोग रूल करते हैं तो ये लोग कैसे होंगे, थोड़ा एनर्जेटिक होंगे, अवेयरनेस इनकी थोड़ी डिस्टॉर्ट रहेगी, प्रोजेक्टिंग पावर, ठीक है, बिजी रहेंगे, पैशनेट होंगे, फ्रस्ट्रेट होंगे, एक्साइटेड रहेंगे, प्रोन टू एंजाइटी, इनको कोई चीज़ नहीं मिलेगी तो दिल भी लाइक अरे नहीं मिल रही नहीं मिल रही, तो प्रोन टू एंजाइटी भी रहेंगे, डिजायर इनकी बहुत ज़्यादा होगी। Then allows for motivation, motivation इनकी अच्छी होती है। Then hinder self inquiry and meditation, इनके पास भी शांति नहीं है, इनके अंदर क्या है, they hinder self inquiry and meditation. एक इंसान इस जो आपके राजस वाले, सॉरी जो आपके तमस वाले हैं, तमस वालों में सेल्फ मेडि इंक्वायरी एंड मेडिटेशन इसलिए हिंडर है क्योंकि उनके जो गुण है वो लेजी ज़्यादा है। लेकिन अगर हम बात करें राजस की, उनके अंदर भी सेल्फ इंक्वायरी और मेडिटेशन हिंडर है। क्यों? क्योंकि उन पर तो टाइम ही नहीं है, they will be always in hurry, मेरे को ये करना ये करना ये करना है, और थोड़े अग्रेसिव भी होंगे। और जो बीच का आपका आपके सत्व गुण है उनमें क्या है कि सेल्फ इंक्वायरी और मेडिटेशन अच्छी होगी, वो थोड़े शांत होंगे, काम होंगे, कॉम्पोजिट होंगे। ये लोग थोड़े अग्रेसिव होंगे, ठीक है, एनर्जी होगी, अग्रेसिव होंगे, एनजाइटी प्रोन होंगे, ये सारी चीज़ें आपकी राजस गुण के अंदर आती हैं। देन सत्व के अंदर आपकी कामनेस एंड ऑल आती है। और डल माइंडेड की अगर हम बात करें तो जो आपकी लेजीनेस, स्लगिशनेस सब कुछ आती है वो आपका डल माइंडेडनेस के अंदर आती है। तो the next slide is related to buddhism, ठीक है। buddhism के अंडर हमारे जो सबसे मेजर हमारे थे वो है गौतम बुद्ध, जिन्होंने इनका मेजर एक सेक्ट बनाया था, ठीक है। अब buddhism के अंडर क्या है कि इन्होंने ये बोला कि enlightenment is equal to nirvana. When a soul is free from the cycle of birth and rebirth the soul is considered as enlightened, ठीक है। वो जो है वो इन सब चीज़ों से परे हट जाती है and that can be done by remove by improving your karmas, ठीक है, by doing good karmas we can do that, ठीक है। ये इन्होंने बेसिकली बोला। अब इन्होंने फोर नोबल ट्रुथ दिए, ठीक है, फोर नोबल ट्रुथ। अब इसके अंदर इन्होंने क्या बोला, इन्होंने सफरिंग को बेसिकली बताया कि लाइफ के चार सत्य हैं। चार सत्य में सबसे पहला क्या है, दुख, the truth of suffering. To live is to suffer. Basically जो भी जी रहा है वो क्या कर रहा है, सफर कर रहा है, ठीक है। तो सिम्टम ऑफ सफरिंग क्या है कि वो थ्रू आउट द लाइफ जो भी सोल बर्थ ले रही है, ठीक है, जो भी एक जिंदगी जी रही है वो क्या कर रही है, सफर कर रही है किसी ना किसी पर्सपेक्टिव से। So to live is to suffer. Then समुदय, समुदय के अंदर द ट्रुथ ऑफ सफरिंग, इन्होंने बोला ट्रुथ ऑफ सफरिंग क्या है कि जो आ, आ, क्या कहते हैं, जो आपका सफरिंग है, सफरिंग किस चीज़ से आ रही है, ट्रुथ क्या है सफरिंग का। So suffering is basically coming from the attachment और डिजायर। जब हम किसी चीज़ की डिजायर करते हैं, जब हम किसी चीज़ से अटैच होते हैं, तो वो हम हमें क्या कराती है, सफ़र कराती है। So that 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 what he said as the second truth. Then the third one, third one में इन्होंने क्या बोला, निरोध। निरोध मतलब कि हम कैसे एंड ऑफ सफरिंग कर सकते हैं, the truth of the end of suffering कैसे कर सकते हैं, ठीक है। क्या वो एटर्नल है? नहीं, हम उसको एंड भी कर सकते हैं। किस चीज़ के थ्रू? डी अटैचमेंट के थ्रू। आफ्टर दैट उन्होंने दिया मग्गा। मग्गा के under the truth of path to end the suffering, ठीक है। सफरिंग को एंड करने के लिए हमें कौन से पाथ चूज करने चाहिए, तो इन पाथ में इन्होंने हमारा एक एट फोल्ड पाथ दिया था, ठीक है। एट फोल्ड पाथ इन्होंने हमारे लिए प्रोवाइड करे हैं इसके अंडर, ठीक है। सो एक बार पढ़ लेते हैं। Four noble truth which state that suffering is in life is caused by the attachment to things in life and eight fold path should be followed to get release from the pain. और अगर हम एट फोल्ड पाथ को फॉलो कर लेते हैं तो हम इस सफरिंग से या इस पेन से रिलीज कर जाते हैं। देन आगे हम देखते हैं हमारे एट फोल्ड पाथ को। सो एट फोल्ड पाथ की अगर हमारी बात करी जाए तो wisdom, the first two is wisdom, right view and right intention, ठीक है। अब इसको हम प्रज्ञा भी बोल सकते हैं।
ठीक है, ये हमारे किसके अंडर आते हैं? प्रज्ञा के अंडर भी आते हैं, देन कमिटमेंट टू इनलाइटमेंट के अंडर भी आते हैं। ठीक, इनको हम क्या बोलते हैं? कमिटमेंट टू इनलाइटमेंट भी हम इसको बोल सकते हैं, इन दो पाथ को, right view and right intention, अच्छे सही तरीके से और सही इंटेंशन के साथ चीज़ों को देखा जाए। Right view in the sense आप बायस ना हो, इंटेंशन किसी का गलत ना सोचे, किसी को गलत तरीके से आप गलत इंटेंशन में आके कोई चीज़ ना करें, मतलब चीज़ चाहे सही करे लेकिन गलत करे। So that comes under the right view and right intention, that answers the question that is why. ठीक है, वाई किस तरीके से। Then right speech, right action, right livelihood, that comes under the ethical conduct. ठीक है, सही बोले, सही एक्शन ले और सही तरीका का लिवलीहुड आप यू चूज करें, rather than going for something which is acting negative on someone else, जो किसी और के लिए गलत है उसको एक लिवलीहुड का आप पार्ट ना बनाएं। ठीक है, सही एक्शन करें, सही एक्शन रखें अपने, किसी और को हार्म ना पहुंचाए, सही स्पीच रखें। तो ये कैसे आपको मिलेगा? हाउ. ठीक है, हाउ कैसे आप कर सकते हो, तो ये आपका एथिकल कंडक्ट के अंदर आता है। Then the right effort, right mindfulness and right concentration, that comes under the samadhi part, that is what. ठीक है, सो ये आपका किसके अंडर आएगा? Right effort, right mindfulness and right concentration, that will come under the samadhi और मेडिटेशन पार्ट। ठीक है, तो ये आपके एट फोल्ड पाथ हैं टोटल जो आपके buddhism के अंडर हम कंसीडर करते हैं for attaining the nirvana. Then आगे हम देख लेते हैं व्हील ऑफ लाइफ। ठीक है, the six major section represent the six realms. ठीक, ये जो आपके सेक्शंस हैं, ठीक है, ये जो आपके सेक्शंस हैं ये आपको क्या बता रहे हैं? सिक्स मेजर रिलीम्स के बारे में आपको बता रहे हैं। These realms can be understood as a form of existence और states of mind into which beings are born according to their karma. ठीक है, आप कर्म के हिसाब से इसके किसी भी सेक्शन में आप बॉर्न करेंगे। ठीक है, the realms also can be viewed as a situation in life और इवन अ पर्सनैलिटी टाइप। हम इसको एक लाइफ की सिचुएशन की तरफ से भी देख सकते हैं और एक पर्सनैलिटी टाइप से भी देख सकते हैं। अगर आपके पुराने कर्म अच्छे नहीं थे तो आप उस हिसाब से इस व्हील ऑफ लाइफ में कहीं ना कहीं आके नेक्स्ट बर्थ में आप स्टक होते हैं, जिसमें आपके पास कहीं पे राजस है, कहीं पे बिल्कुल आपके पास हेल दिखाया हुआ है, कहीं पे आपके पास बिल्कुल जो है हेवन दिखाया हुआ है। सो आप किसी के भी अंडर आके स्टक कर जाते हैं। Then ignorance of the true nature of the life encourage craving for those thing on fear and reject. अब अगर हम ट्रुथ को समझ ही नहीं पा रहे लाइफ के, विच इज बेसिकली व्हाट कि हर चीज़ जो है वो इम्परमानेंट है, फॉर्मिंग एंड डिजॉल्विंग, हर चीज़ इस तरीके से चल रही है। जब तक हम इस चीज़ में रहेंगे, जब तक हम इस चीज़ को नहीं सफरिंग समझेंगे कि सफरिंग जो है वो इटर्नल है, हम डी अटैचमेंट करेंगे, हम एट फोल्ड पाथ रखेंगे, उसे फॉलो करेंगे, ठीक है, तब तक हमें हम ऐसे ही सफ़र करेंगे, ठीक है, क्योंकि हम इग्नोरेंट हैं अपने दुखों को लेके। तो जब हमें ट्रुथ का पता चल जाता है then we will get enlightened, ठीक। और हम अपने कर्म जो हैं वो सुधार लेते हैं एट फोल्ड पाथ के थ्रू। अगर आप कर्मों को सुधार लेंगे तो आप इस साइकिल से फ्री हो जाएंगे, वरना एज पर योर कर्म आपको वापस इसी साइकिल ऑफ व्हील में आके स्टक हो जाना है, ठीक है। और अगर आप इससे लिबरेट हो जाते हैं, सो दैट इज, देखो इधर हमने buddhism, बुद्ध को दिखाया हुआ है, अगर आप लिबरेट हो जाते हैं तो आप इस साइकिल से बाहर चले जाते हैं और आप क्या प्राप्त कर लेते हैं, निर्वाणा प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है। सो ये बेसिकली buddhism का बोला हुआ है। Then the blinded soul get caught on the repetition of the rebirth and birth cycle, the free one will attain the nirvana, right. जो ब्लाइंडेड सोल है, जिसको नहीं पता है कि क्या चीज़ सही है, जो ट्रुथ ऑफ सफरिंग्स हैं वो नहीं पता है, एट फोल्ड पाथ को फॉलो नहीं कर रही है, तो वो जो है वो इसी व्हील पर आपकी स्टक होके रह जाती है। और जो इस ट्रुथ को जान लेता है वो फ्री होके आपकी निर्वाणा अटेन कर लेती है, जैसे कि आपके ये आपका एरिया जो है ये आप, ठीक है, तो जैसे कि आपके गौतम बुद्ध कर चुके हैं। So that's what basically a life wheel says, ठीक है।